नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अजय कुमार यादव। एक बार फिर से हाजिर हूं इतिहास के झरोखे से एक अनमोल कथा लेकर। मेवाड़ और मुगल संघर्ष का एक लंबा इतिहास रहा है। महाराणा प्रताप ने प्रतिज्ञा की थी कि बप्पा रावल का वंशज किसी के आगे सर नहीं झुकाएगा। जब तक मैं अपनी मातृभूमि मेवाड़ को स्वाधीन नहीं करा लेता हूं तब तक मैं सोने चांदी के थालों में भोजन नहीं करूंगा, सुख से अच्छी चारपाई के ऊपर नहीं सोऊंगा। महाराणा प्रताप ने मुगलों के साथ संघर्ष किया। हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया तो मेवाड़ का मैराथन कहा जाने वाला दिवेर का युद्ध लड़ा गया। 19 जनवरी सन पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी को महाराणा प्रताप की मृत्यु हो गई। उन्होंने अपने सब सरदारों को बुलाकर उनसे संकल्प कराया कि मेवाड़ को कभी पराधीन नहीं होने देंगे। उनका ज्येष्ठ पुत्र महाराणा अमर सिंह राजगद्दी के ऊपर आसीन हुआ। वह भी महाराणा प्रताप की तरह सूरवीर था। उसने मुगलों के साथ बहुत ही भयानक संघर्ष किया। लेकिन maharana Amar Singh के इतिहास के बारे में केवल इतना लिखा जाता है कि उन्होंने मुगलों से संधि कर ली। उन्होंने मुगलों से 18 युद्ध लड़े थे। सन 1615 ईस्वी में मेवाड़ मुगल संधि हुई थी। उन 18 युद्धों के अंदर उन्होंने मुगलों को बुरे तरीके से पराजित किया था। उन्होंने अपने जीवन के पग पग के ऊपर कष्ट के क्षण देखे थे। पहाड़ों के अंदर विचरण करते रहे थे, घास की सूखी रोटियां खाई थी। किन परिस्थितियों के अंदर उन्हें संधि को मजबूर होना पड़ा, यहाँ पर यह कहना उचित होगा कि महाराणा अमर सिंह कभी भी संधि के लिए तैयार नहीं हुए। जब जहांगीर 1605 ईस्वी के अंदर सलीम, जिसका नाम बाद में जहांगीर पड़ा, राज सिंहासन के ऊपर आसीन हुआ, तो उसका एकमात्र उद्देश्य था कि किसी भी तरीके से मेवाड़ के ऊपर वो कब्जा करे। इसके लिए उसने बहुत से सैन्य दल मेवाड़ के अंदर भेजे और मेवाड़ी सेनाएं उनका मुकाबला करती रही। जब युद्ध के अंदर मेवाड़ी सेना से उसकी पार नहीं पड़ी, उसकी पेश नहीं चली, तो उसने मेवाड़ के गांवों को लूटना और बर्बाद करना शुरू कर दिया। लोगों की हत्याएं की जाने लगी, स्त्रियों और बच्चों को बंदी बनाया जाने लगा, फसलों को उजाड़ा जाने लगा और मेवाड़ का सर्वनाश करने के ऊपर मुगल सेना तुल गई। यह मेवाड़ी सामंतों और सरदारों के लिए बहुत ही भयानक घड़ी आ पहुंची। मेवाड़ी के अंदर लूटपाट और बलात्कार का नंगा नाच होने लगा, लेकिन मेवाड़ का सूर्यपुत्र अमर सिंह फिर भी अपनी नंगी तलवार के बल पर मुगलों को चुनौती दे रहा था। आखिरकार महाराणा अमर सिंह के ज्येष्ठ पुत्र युवराज करण सिंह ने को कुछ सरदारों ने और सामंतों ने सलाह दी कि वह मुगलों के साथ संधि कर ले, और करण सिंह मुगलों के साथ संधि करने को तैयार हो गए। और करण सिंह जिस समय शहजादा खुर्रम, जो बाद में शाहजहाँ के नाम से सिंहासन पर बैठा, उसके साथ मिले। शहजादा खुर्रम ने संधि का पत्थर जहांगीर को भिजवाया और आसान शर्तों के पर संधि की गई कि मेवाड़ का महाराणा कभी भी दरबार के अंदर उपस्थित नहीं होगा, मेवाड़ और मुगलों के कभी वैवाहिक संबंध नहीं किए जाएंगे। केवल एक संधि ये रखी गई कि चित्तौड़ के दुर्ग की मरम्मत नहीं की जाएगी। मेवाड़ के जितने भी क्षेत्र मुगलों के अधीन थे और जो डूंगरपुर और बांसवाड़ा जो स्वतंत्र हो गए थे, वे सभी उसको लौटा दिए गए, मेवाड़ के महाराणा को लौटा दिए गए थे। ये संधि का पत्र लिखकर जब करण सिंह और सामंत मेवाड़ के maharana Amar Singh के पास पहुंचे तो उन्हें बहुत दुख पहुंचा। उन्हें सबसे ज़्यादा इस बात का दुख पहुंचा कि वो अपने पिताश्री की बात का मान नहीं रख सका। उन्होंने यही कहा कि जब आप सब लोग यही चाहते हो तो यही ठीक है। और उन्होंने राजकाज का कार्यभार अपने पुत्र करण सिंह को सौंपकर खुद एकांतवास के अंदर चले गए और उनके जीवन के अंतिम पाँच साल केवल भगवत भजन के अंदर बीते। और मेवाड़ के महाराणा, मेवाड़ के युवराज करण सिंह बादशाह जहांगीर से मिले। बादशाह जहांगीर ने उनका भरपूर स्वागत किया। मेवाड़ के महाराणा को कभी भी दरबार में उपस्थित होने के लिए बाध्य नहीं किया गया। वे अपने किसी भी सेवक को या किसी भी सेनापति को दरबार के अंदर भेज सकते थे। उनसे कभी भी अनिवार्य सैनिक सेवाएं लेने के लिए बाध्य नहीं किया गया। इस प्रकार बप्पा रावल के लगभग एक हज़ार पचास वर्षों के बाद मेवाड़ की स्वाधीनता का अंत हुआ। लेकिन मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह के बलिदान को, उनके किए हुए संघर्ष को इसलिए भुला दिया गया क्योंकि उन्होंने मुगलों से संधि कर ली थी, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। उस समय अधिकांश मेवाड़ के सरदार और सामंत संधि के पक्ष में हो गए थे। प्रिय मित्रों, आज का वीडियो कैसा लगा? आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार से अपने भाई को सपोर्ट करते रहें। हम इसी प्रकार के इतिहास, मोटिवेशन, लाइफ मैनेजमेंट, ऐतिहासिक पौराणिक कथाओं के वीडियो डालते रहते हैं। जय हिंद, जय भारत।